तो दोस्तों, आज January की 25 तारीख है और अभी आप विंटर में बहुत सारे विंटर के फ्लावर लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। फरवरी में हम लोग समर के फ्लावर की तैयारी शुरू कर देते हैं। फरवरी में हम जानेंगे कि विंटर में कौन कौन से प्लांट की आपको तैयारी करना शुरू कर देना है। लेकिन अभी January के एंड तक आप अपने गार्डन में विंटर के फूल लाकर अप्रैल तक फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो आज हम पंद्रह ऐसे प्लांट जानेंगे जिन्हें आप अभी अपने गार्डन में शामिल कर लें तो आपका गार्डन आने वाले समय में फूलों से भरा रहेगा। तो आज की लिस्ट का पहला बहुत ही खूबसूरत flowering plant या डहलिया का है। डहलिया प्लांट के फ्लावर की साइज़ बहुत बड़ी बड़ी होती है। आप देखेंगे ये इसकी कलियाँ भी बहुत बड़ी होती हैं और इसकी आपको कलर वैरायटी नर्सरी पर बहुत सारी मिल जाएगी। रंग बिरंगे इसके कलर गार्डन में बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। डहलिया को हम सीड से या ट्यूबर से ग्रो कर सकते हैं। यह प्लांट सर्दियों भर आपके पास बना रहेगा और विंटर के बाद प्लांट ड्राई हो जाता है, लेकिन इसके रूट में आपको ट्यूबर मिलेंगे जिन्हें आप कलेक्ट करके रख लें और नेक्स्ट सीजन में इन्हें दोबारा ग्रो कर लें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट पूरे विंटर गार्डन को फूलों से भरा रखता है। प्लांट प्राइस की बात कर ले तो नर्सरी पर इस समय यह प्लांट पचास से अस्सी रुपए के बीच में आपको मिल जाएगा। कलर आप देखिए, कलर इसके एक दो नहीं, बहुत सारे कलर आपको इसके मिल जाएंगे। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप गार्डन में लाकर अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। आज की लिस्ट का दूसरा बहुत ही खूबसूरत flowering plant या पेंजी का है। पेंजी जिसे बटरफ्लाई प्लांट कहते हैं, क्योंकि इसके फ्लावर का शेप देखिए आप, फ्लावर देखने में जैसे तितलियां होती हैं उसी तरह से यह प्लांट दिखता है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट नर्सरी पे लगभग तीस रुपए तक आपको मिल जाएगा। इस प्लांट में जो फ्लावर ड्राई हो जाए उन्हें आप कट करके प्लांट से हटाते रहें तो साइड से नई ग्रोथ होगी और नए नए बड लगेंगे। बहुत ही खूबसूरत पेंजी का प्लांट आपको बहुत सारे कलर वैरायटी में नर्सरी पर मिल जाएगा। देखिए आप इसके कितने सुंदर सुंदर प्लांट इसके नर्सरी पर आपको मिल जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट lagataar फ्लावरिंग करता रहता है। प्लांट की साइज बहुत बड़ी नहीं रहती है, इसीलिए इस प्लांट को बहुत बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती। इसे आप छोटे पॉट में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं और पिंचिंग करके प्लांट पर ढेरों फूल ले सकते हैं। पेंजी को आप hanging basket में भी ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप ऐसी जगह प्लेस करें जहां इसे तीन चार घंटे की धूप मिल सके, तभी यह बहुत ही अच्छी खूबसूरत फ्लावरिंग करेगा। तीसरा खूबसूरत प्लांट या डॉग फ्लावर का है, जिसे स्नैपड्रैगन प्लांट भी कहते हैं। स्नैपड्रैगन एक बहुत ही हैवी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। आप देखिए इसके साइड से कितने सारे बड लगे हुए हैं। जल्द ही यह प्लांट पूरा फूलों से भर जाएगा। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट cutting से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। इस प्लांट पर पिंचिंग बहुत ज़रूरी है। आप जितनी पिंचिंग करेंगे साइड से नई ग्रोथ उतनी ही होगी।
और एक बार फ्लावर जब ड्राई हो जाए तो फ्लावर को आप कट कर दें, क्योंकि इन्हीं पर इसके सीड बनने लगते हैं तो प्लांट आपका ड्राई होने लगेगा। अभी आपको इस प्लांट पर मार्च तक लगातार फ्लावरिंग लेनी है। अप्रैल में प्लांट पर सीड बनने दें और उसे कलेक्ट करके नेक्स्ट सीजन के लिए रख लें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग करता रहता है और इस प्लांट पर बहुत कम कोई पेस्ट इंसेक्ट अटैक होता है। प्लांट को सनलाइट में रखें और मिट्टी को ड्राई होने दें, तभी आप इस पर वाटरिंग करें। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट आपके गार्डन को भी खूबसूरत बनाकर रखेगा। चौथा खूबसूरत प्लांट गुलदाउदी का है। गुलदाउदी विंटर का एक बहुत ही खूबसूरत हैवी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। आप इसकी एक दो नहीं बहुत सारी वैरायटी देखेंगे और यह एक ऐसा प्लांट है कि प्लांट पूरा फूलों से भर जाता है और इस खूबसूरत प्लांट के साइड से भी नई नई ग्रोथ होती रहती है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता ही रहता है। प्लांट पर फ्लावर आने के बाद लगभग तीस दिनों तक इस पर बने ही रहते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट cutting से भी आसानी से ग्रो हो जाता है और यह एक परमानेंट प्लांट है, लेकिन इस पर फ्लावरिंग केवल विंटर के समय में होती है। गर्मियों में आप इसे बचा कर रख पाए तो यह प्लांट परमानेंट आपके पास बना रहेगा। इसकी cutting में रूटिंग दस ही दिन में हो जाती है, तो इसे आप cutting से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फूल जब इसके ड्राई हो जाए तो इसके फूल को आप नीचे से कट कर दें ब्रांच को। आप देख रहे हैं ये साइड से देखिए नई नई ग्रोथ हो रही है, तो इस तरह से इसमें नई नई ग्रोथ फिर से होने लगेगी और अभी मार्च अप्रैल तक यह लगातार फ्लावरिंग देता ही रहेगा। लिस्ट का पांचवा बहुत ही खूबसूरत flowering plant या कार्नेशन का है। कार्नेशन एक डायंथस फैमिली का बहुत ही खूबसूरत कई रंगों में फ्लावरिंग करने वाला flowering plant है। यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग करता है। बहुत सारे फ्लावर प्लांट पर आते हैं और ड्राई होते रहते हैं, जिन्हें आप कट करके प्लांट से हटाते रहें तो नई नई ग्रोथ साइड से होती रहेगी और नए नए बड बनते रहेंगे। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट cutting से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। इस प्लांट को आप सनलाइट में रखें। प्लांट को पॉट बहुत बड़ा नहीं चाहिए, यह प्लांट छोटे से पॉट में भी आसानी से ग्रो हो जाता है। प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें और यह कार्नेशन का प्लांट cutting से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। इसकी आप छोटी सी cutting को सॉइल में दबा दें, कुछ ही दिन में इसमें रूटिंग होना शुरू हो जाएगी। आज की लिस्ट का छठा बहुत ही खूबसूरत flowering plant या गजानिया का है। गजानिया सर्दियों का एक हार्डी प्लांट है। बहुत सारे प्लांट इसके साइड से निकलते रहते हैं। बहुत से रंगों में यह प्लांट आपको नर्सरी पर तीस चालीस रुपए में मिल जाएगा। यह प्लांट सनलाइट का प्लांट है। जब इस पर सुबह की सनलाइट पड़ती है तो इसकी कलियाँ खिल जाती हैं और शाम होते होते इसकी कलियाँ बंद हो जाती हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग करता रहता है। अभी हमारे यहाँ धूप कम हो रही है, इसीलिए यह प्लांट अभी खिल नहीं रहे हैं। यह एक परमानेंट प्लांट है, इसे आप अगर बचा कर रख पाए तो यह गर्मियों में भी आपके पास बना रहेगा और अगले विंटर में यह फिर से फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। सातवां खूबसूरत प्लांट यह डायंथस का है। डायंथस एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला flowering plant है। आप देखिए इसमें कितने सारे फ्लावर एक साथ लगे हुए हैं। आप इस प्लांट पर पिंचिंग करते रहिए तो प्लांट पर ढेर सारे बड आते हैं और प्लांट पूरा फ्लावर से भर जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट के फ्लावर जब डाई हो जाए तो इन्हें आप कट करके प्लांट से हटाते रहें।
डायंथस के बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर मिल जाएँगे। या खूबसूरत प्लांट लगभग तीस रुपए तक नर्सरी पर मिल जाता है। इस प्लांट को आप cutting से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यह प्लांट पूरे विंटर भर लगातार फ्लावरिंग करता रहता है। प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें, जब सॉइल ड्राई रहे तभी आप वाटरिंग करें। प्लांट को ऐसी जगह रखें जहां इसे चार पाँच घंटे की धूप मिल सके। डायंथस को बहुत अधिक फर्टिलाइजर की भी आवश्यकता नहीं होती है और यह प्लांट बिना केयरिंग के लगातार फ्लावरिंग देता ही रहता है। लिस्ट का आठवां प्लांट यह कैलेंडुला का है। सर्दियों में बहुत सारे फ्लावर प्लांट इंडिया में ग्रो होते हैं और इन सब में एक बेस्ट flowering plant या कैलेंडुला भी है जो मैरीगोल्ड फैमिली का होता है और इसके आपको कई कलर भी मिल जाएंगे। कैलेंडुला के तीन कलर कॉमन होते हैं जो नर्सरी पर देखने को मिलते हैं। यह प्लांट नर्सरी पर लगभग तीस चालीस रुपए में मिल जाएगा और इस प्लांट के सीड भी साइज में बहुत बड़े होते हैं। इसी फ्लावर पे इसके सीड बन जाते हैं। तो अभी इसे आप मार्च तक फ्लावरिंग करने दें। अप्रैल में इस प्लांट पर आप सीड बनने दें और फिर इन्हें कलेक्ट करके रख लें और आसानी से यह प्लांट सीड से ग्रो हो जाता है। बहुत कम सनलाइट में भी यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता रहता है। तो इस प्लांट को आप गार्डन में ला करके अपने गार्डन को फूलों से भर सकते हैं। विंटर का बहुत खूबसूरत और कई रंगों में फ्लावरिंग करने वाला लिस्ट का नवा खूबसूरत प्लांट या पिटूनिया का है। पिटूनिया को आप एक हैंगिंग बास्केट में बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में यह बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला एक flowering plant है। प्लांट पर आप पिंचिंग करते रहें, डाई फ्लावर को कट करके प्लांट से हटाते रहें और प्लांट फूलों से इतना भर जाएगा कि बहुत ही खूबसूरत आपका हैंगिंग बास्केट या नॉर्मल पार्ट दिखने लगेगा। इस प्लांट के सीड भी इसमें बनते हैं, लेकिन अभी आप इसके सीड को कलेक्ट ना करें। बहुत ही खूबसूरत प्लांट नर्सरी पर कई रंगों में आपको मिलेगा। इस प्लांट के प्राइस की बात कर लें तो नर्सरी पर यह प्लांट लगभग तीस चालीस रुपए में मिल जाता है। प्लांट को बहुत अधिक फर्टिलाइजर भी नहीं देना है और प्लांट पर ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी है। विंटर में अच्छी धूप में ही यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता है, तो आप इसे ऐसी जगह रखें जहां इसे चार पाँच घंटे की धूप मिल सके। आज की लिस्ट का दसवां प्लांट यह यूफार्बिया मिली का है। यूफार्बिया मिली एक बहुत ही खूबसूरत flowering plant है और यह प्लांट पूरे साल लगातार फ्लावरिंग देता रहता है। विंटर में इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत और चटकदार रंग में खिलते हैं। इस प्लांट को आप cutting से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट के आपको कई कलर वैरायटी नर्सरी पर मिल जाएगी। बहुत ही खूबसूरत प्लांट cutting से रूटिंग पर जल्दी आ जाता है और नई नई फ्लावरिंग देना शुरू कर देता है। इस प्लांट की ब्रांच को आप जब कट करेंगे तो वहाँ से वाइट कलर का लिक्विड निकलेगा, इसीलिए प्लांट को तुरंत ना ग्रो करें, इसे एक दो दिन के लिए शेड में रख दें। जब कट पोर्शन से वाइट कलर का लिक्विड जहाँ से निकलता है वो सूख जाए तभी आप इसकी cutting को ग्रो करें। प्लांट पर बहुत अधिक वाटरिंग नहीं करनी है, जब एकदम सॉइल ड्राई हो जाए तभी आप इस पर वाटरिंग करें। ग्यारहवां खूबसूरत प्लांट या गुलाब का है। गुलाब तो फूलों का राजा होता है और यह सर्दियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। गुलाब के बहुत सारे कलर आपको इस समय नर्सरी पर मिल जाएंगे और यह प्लांट साठ रुपये से लेकर के डेढ़ सौ, दो सौ रुपये तक मिल जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर मिलेंगे। गुलाब का प्लांट हैवी फीडर होता है, इसको आपको अधिक फर्टिलाइजर भी देना है, तभी इस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी। प्लांट को टाइम टू टाइम एनपीके का स्प्रे करें और साथ ही साथ डीएपी दें। मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइजर तैयार करके दें, काउ डंग का लिक्विड फर्टिलाइजर तैयार करके दें, तभी प्लांट में बहुत अच्छी बडिंग होगी और प्लांट फूलों से भरा रहेगा। गर्मियों में रोज़ प्लांट को डायरेक्ट सनलाइट से बचाना होता है, नहीं तो प्लांट आपका ख़राब हो जाएगा। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट परमानेंट प्लांट है, लेकिन अगर आप इसे गर्मियों में सेव कर पाए तभी यह आपके पास परमानेंट बना रहेगा। प्लांट पर अधिक फ्लावरिंग लेने के लिए आप टिप ब्रांच को कट करते रहें, जिससे साइड से नई नई ग्रोथ होती रहे। लिस्ट का बारहवां बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे बंच में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट यह कलंचू का है। कलंचू या कलंकोई एक बहुत ही खूबसूरत रंग बिरंगे कलर में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। इसके फ्लावर इसके प्लांट पर Kai dino tak बने रहते हैं और यह एक परमानेंट flowering plant है, लेकिन यह पूरे विंटर लगातार फ्लावरिंग देता है। इसके फ्लावर आप देखिए छोटे छोटे गुच्छों में खिलते हैं। नर्सरी पर यह प्लांट लगभग डेढ़ सौ, दो सौ रुपये में मिलता है।
कलन।
कलंचू को आप cutting से भी आसानी से तैयार कर सकते हैं, इसको लीफ से भी आप ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट cutting से आसानी से ग्रो हो जाता है। एक बार इस प्लांट पर फ्लावर आ जाएं तो वह महीनों तक लगे रहते हैं। फ्लावर आने के बाद प्लांट को आप इंडोर भी रख सकते हैं, जहां पर इसे इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट बस मिलती रहे। और जब तक प्लांट पर फ्लावर बड नहीं आ रही है तब तक आप प्लांट को डायरेक्ट सनलाइट में रखें और प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें। टाइम टू टाइम इसे फर्टिलाइजर देते रहें। तेरहवां खूबसूरत प्लांट यह गेंदे का है। मैरीगोल्ड या गेंदा एक बहुत ही कॉमन सर्दियों का प्लांट है और लगभग सभी गार्डनर के पास सर्दियों में यह ग्रो होता है। यह प्लांट सीड से तो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। गेंदे को आप cutting से भी ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट पूरा फ्लावर से भर जाता है। गेंदे के प्लांट में बहुत सारी बीमारियां होती हैं, इसीलिए टाइम टू टाइम इसकी केयरिंग बहुत ही ज़रूरी हो जाती है। प्लांट के फ्लावर की साइज भी आपको बहुत सारे नर्सरी पर देखने को मिलेगी। इसके फ्लावर छोटे-छोटे, बड़े-बड़े और रंग बिरंगे कई कलर में आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे। इसका छोटा प्लांट नर्सरी पर लगभग बीस तीस रुपये में मिल जाता है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता रहता है, तो इसे आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल कर लें और इसके फ्लावर को आप इस साल कट करके रख लेंगे तो नेक्स्ट सीजन में आप इसे दोबारा ग्रो कर लेंगे। चौदहवां खूबसूरत प्लांट यह केल का है। यह एक ऑर्नामेंटल प्लांट है। इसे ऑर्नामेंटल गैबेज प्लांट भी कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट आप देखिए बहुत सारे कलर में आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। केल का फ्लावरिंग समय विंटर ही होता है। गर्मियों में इसे अगर आप बचा कर रख पाए तो यह प्लांट परमानेंट आपके पास बना रहेगा। बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर लगते हैं। केल का प्रयोग सलाद में भी किया जाता है। इस प्लांट की आप cutting भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। प्लांट को सनलाइट में रखें और इसकी मिट्टी को मॉइस्ट रखना बहुत ही ज़रूरी है।
मिट्टी जब मॉइस्ट रहती है और प्लांट सनलाइट में रहता है तभी इसके फ्लावर खिल के आते हैं और खूबसूरत दिखते हैं। विंटर में प्लांट पर बहुत अधिक केयरिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
आज की लिस्ट का अंतिम और पंद्रहवां खूबसूरत प्लांट यह इम्पेशंस का है। इम्पेशंस एक परमानेंट flowering plant है, लेकिन बहुत ही अधिक गर्मियों में इस प्लांट को बचाना मुश्किल हो जाता है और सर्दियों में यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट के बहुत सारे कलर वैरायटी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी। इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी ग्रो कर सकते हैं। hanging basket में यह प्लांट बहुत ही खूबसूरत दिखता है। इसके फ्लावर गुच्छों में खिलते हैं। इस प्लांट को आप सनलाइट में रखें या बिना सनलाइट के भी यह प्लांट फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट के flower single petal, multiple petal में आते हैं। प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें, इसकी स्टेम बहुत ही सॉफ्ट होती है। ओवर वाटरिंग से प्लांट गलने लगता है। बहुत ही हैवी flowering plant है या तो इसे आप अपने गार्डन में शामिल करके अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज की लिस्ट में बस इतना ही। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।